हर कोशिश के पीछे सफलता नहीं मिलती, परंतु हर सफलता के पीछे कोशिश जरूर होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं विशाल भारद्वाज आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vishal Bhardwaj knowledge में। आज बात करेंगे ऐसी फ्रीलांसिंग वेबसाइट की जहां पर आप घर पर, ऑफिस में, जब आपका मन करे कहीं भी कभी भी इस काम को कर सकते हैं और बहुत अच्छा पैसा आप यहां से कमा सकते हैं। आप में से बहुत सारे लोग online data entry का काम तो करना चाहते हैं, परंतु आपको कंपटीशन की वजह से ऑनलाइन काम नहीं मिल पाता है। देखिए दोस्तों, data entry क्या है? किसी भी डाटा को कंप्यूटर में फीड करना data entry कहलाता है। जैसे आप किसी बैंक में अपना अकाउंट ओपन करवाने जाते हैं तो बैंक कर्मचारी आपसे आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड लेकर आपके नेम और आपके एड्रेस को ऑनलाइन कंप्यूटर में फीड कर देता है। बस इसी काम को data entry बोला जाता है। Truelancer Truelancer एक ऐसी ट्रस्टेड वेबसाइट है जहां पर आपको data entry का बहुत सारा काम मिल जाता है। यहां पर आपको per hour basis, per job basis Indian rupees में पेमेंट मिलता है। दोस्तों, अगर आप भी data entry का काम करना चाहते हैं तो आपको एक एक स्टेप को अच्छे से समझना होगा कि कैसे आपने Truelancer.com पे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आपको यहाँ पे काम मिलेगा और जो कमाई आप यहाँ से करेंगे उस पैसे को कैसे आपने अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है। तो चलिए सीखते हैं online data entry करके कैसे पैसा कमाएं। Truelancer.com पे data entry का काम करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे साइन अप करना होगा। साइन अप आप अपने लैपटॉप से भी कर सकते हैं और अपने मोबाइल फोन से भी कर सकते हैं। मोबाइल फोन से साइन अप करने के लिए आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर में जाना होगा। क्रोम ब्राउजर में जाके आपने टाइप करना है Truelancer.com और उसके बाद आपने डेस्कटॉप साइट को ओपन कर देना है। तो देखिए दोस्तों, जो स्क्रीन आपको मेरे लैपटॉप पे दिखाई दे रही है, सेम स्क्रीन आपको अपने मोबाइल पे दिखाई देगी। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास लैपटॉप है तभी आप इस साइट पे काम कर पाएंगे, अगर आपके पास मोबाइल है तब भी आप Truelancer.com पे data entry का काम कर सकते हैं। तो अगर आप Truelancer.com पे data entry का काम करना चाहते हैं तो ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी साइन अप की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट ए फ्री अकाउंट, यानी कि Truelancer.com पे अकाउंट बनाने के लिए आपने एक रुपया भी खर्च नहीं करना, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट होगा। तो Truelancer.com पे अकाउंट आप अपनी जीमेल आईडी से भी बना सकते हैं और अपनी फेसबुक आईडी से भी यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, मैं सारा प्रोसेस आपको मैनुअल करके दिखाऊंगा। तो मैनुअल प्रोसेस के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है first name and last name. तो जैसे मेरा नाम विशाल भारद्वाज है तो विशाल मैंने फर्स्ट नेम में फिल कर देना है और भारद्वाज मैंने लास्ट नेम में फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है वर्क ईमेल, तो जो भी आपकी ईमेल आईडी है फ्रेंड्स, वो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे फिल कर देनी है। ईमेल आईडी फिल करने के बाद जो भी आप Truelancer.com का पासवर्ड रखना चाहते हैं तो वो पासवर्ड आपने यहाँ पे फिल कर देना है। कंफर्म पासवर्ड में आपने सेम पासवर्ड फिल कर देना है। तो सारी डिटेल को फिल करने के बाद आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी क्रिएट अकाउंट की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पे लिखा हुआ है वेरीफाई your email address, तो Truelancer.com के अकाउंट को एक्टिवेट करने के लिए आपकी ईमेल आईडी पे एक ईमेल आया होगा। तो देखिए दोस्तों, आपकी भी ईमेल आईडी पे कुछ इस तरह से एक ईमेल आया होगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है वेरीफाई एंड एक्टिवेट अकाउंट, तो आपने यहाँ पे क्लिक करके Truelancer.com के अकाउंट को एक्टिवेट कर लेना है। तो जैसे ही आपकी ईमेल आईडी वेरीफाई होगी तो आपको कुछ इस तरह से स्क्रीन दिखाई देगी। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है I am looking for work, यानी कि आप यहाँ पे कोई काम करना चाहते हैं, या I want to hire a freelancer, या आप किसी फ्रीलांसर को यहाँ पे हायर करना चाहते हैं। तो दोस्तों हम Truelancer पे data entry का काम करना चाहते हैं तो I am looking for work वाली ऑप्शन को आपने चूज करना है। और अभी आपसे पूछेगा you are, आप इंडिविजुअली काम करना चाहते हैं या आप कोई कंपनी है। तो दोस्तों हम इंडिविजुअली साइट पे काम करना चाहते हैं तो आपने इंडिविजुअल वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी नेक्स्ट की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अभी आपसे आपकी कंट्री पूछेगा, तो कंट्री में आपने इंडिया फिल कर देना है। और जो भी आपका मोबाइल नंबर है फ्रेंड्स, वो मोबाइल नंबर आपने यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपने गेट ओटीपी वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो एंटर द ओटीपी में जो भी फोर डिजिट का ओटीपी आपके मोबाइल पे आया होगा फ्रेंड्स, वो ओटीपी आपने यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी वेरीफाई की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये आपको बोलेगा प्रोफाइल इंफॉर्मेशन। देखिए दोस्तों, ऑनलाइन काम करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होता है प्रोफाइल, क्योंकि सामने वाली कंपनी आपका प्रोफाइल देख के ही आपको जॉब देती है। तो ऑनलाइन काम करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है प्रोफाइल, तो आपने अपने प्रोफाइल को अच्छे से बना लेना है फ्रेंड्स। तो जब भी आप यहाँ पे प्रोफाइल इंफॉर्मेशन को फिल करने लगे फ्रेंड्स, तो आपने एक एक स्टेप को अच्छे से समझना है और उसके बाद ही आपने यहाँ पे प्रोफाइल इंफॉर्मेशन को फिल करना है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी चेंज प्रोफाइल पिक्चर की, तो जो भी आप अपनी यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर लगाना चाहते हैं फ्रेंड्स, वो चेंज प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करके यहाँ पे आप लगा सकते हैं। प्रोफाइल पिक्चर के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है डिस्प्ले नेम, तो जो भी आपका नेम है फ्रेंड्स, वो नेम आपने यहाँ पे फिल कर देना है। जेंडर में आप मेल हैं फीमेल हैं फ्रेंड्स, वो आपने यहाँ पे फिल कर देना है। तो दोस्तों सबसे ज्यादा जरूरी है पर आवर रेट, यानी कि आप एक घंटा काम करने का इस साइट पे कितना पैसा चार्ज करेंगे। तो मेरा तो यही सजेशन है कि स्टार्टिंग में आप अपना रेट कम रखिएगा, उसके बाद जैसे ही आपको यहाँ पे काम मिलना स्टार्ट हो जाए आप धीरे-धीरे अपने रेट को यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ऑलरेडी किसी साइट पे data entry का काम कर सकते हैं, आप सुपर स्पेशलिस्ट हैं data entry में, तो आपकी मर्जी है, जो भी आप यहाँ पे पर आवर रेट डालना चाहते हैं वो आप अपनी मर्जी से यहाँ पे फिल कर सकते हैं। लेकिन मैं फिलहाल के लिए यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज फिल कर देता हूँ फ्रेंड्स। उसके बाद ये आपको बोलेगा अवेलेबिलिटी, यानी कि आप यहाँ पे फुल टाइम काम करना चाहते हैं, आप यहाँ पे पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं या लेस देन दस घंटे से कम काम करना चाहते हैं। तो जो भी ऑप्शन आपको अच्छी लगती है फ्रेंड्स, वो ऑप्शन आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं।
आपकी मर्जी है आप फुल टाइम काम करिए, आपकी मर्जी है आप यहाँ पे पार्ट टाइम काम करिए। तो फिलहाल के लिए मैं पार्ट टाइम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ कि हम data entry का काम यहाँ पे पार्ट टाइम करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोफेशनल टाइटल, तो जो भी आप प्रोफेशनल टाइटल देना चाहते हैं फ्रेंड्स, आप data entry में एक्सपर्ट हैं या जो भी आपको अच्छा लगता है प्रोफेशनल टाइटल, वो आप अपनी मर्जी से यहाँ पे फिल कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया data entry स्पेशलिस्ट। तो बाकी आपकी मर्जी है फ्रेंड, जो भी आपको अच्छा लगता है टाइटल वो आप अपनी मर्जी से यहाँ पे आप अच्छे से फिल कर लीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सपीरियंस, तो बहुत सारे लोग तो यही घबरा जाएंगे हमें तो बिल्कुल data entry का एक्सपीरियंस ही नहीं है, तो हम तो इस साइट पे काम नहीं कर सकते। देखिए दोस्तों, आपने Truelancer.com पे ऑनलाइन काम करना है और यहाँ पे आपको कोई देखने भी नहीं आएगा कि आपको एक्सपीरियंस है या नहीं है, तो आपकी मर्जी है, आप यहाँ पे एक या दो साल लिख सकते हैं फ्रेंड्स, मुझे दो साल का एक्सपीरियंस है, तो कोई आपसे यहाँ पे इसकी डिग्री या क्वालिफिकेशन नहीं मांगेगा। तो जो भी आप अपना एक्सपीरियंस लिखना चाहते हैं फ्रेंड्स, वो आप अपनी मर्जी से यहाँ पे फिल कर लीजिएगा। उसके बाद ये आपको बोलेगा अबाउट योरसेल्फ, तो अबाउट योरसेल्फ में फ्रेंड्स आपने अपने बारे में सारी डिटेल को यहाँ पे फिल कर देना है कि आपका नाम क्या है, आप data entry का काम यहाँ पे करना चाहते हैं और जो भी काम आपको यहाँ पे मिलेगा आप कितनी देर में उस काम को पूरा कर सकते हैं। तो अपने बारे में यहाँ पे आप सारी डिटेल को अच्छे से फिल कर दीजिएगा फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है your skill, तो देखिए दोस्तों जिस भी टाइप की जॉब यहाँ पे चाहिए, तो हम बेसिकली यहाँ पे data entry का काम करना चाहते हैं तो आपने यहाँ पे data entry सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप कोई कॉपी राइटिंग का काम भी करना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो कॉपी राइटिंग भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी आपकी स्किल है फ्रेंड्स, आप data entry का काम करना चाहते हैं आप data entry की स्किल सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आपको कोई और काम करना है तो जो भी आपकी मर्जी है फ्रेंड्स, वो स्किल आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी ये पूछेगा कि आपकी प्राइमरी स्किल क्या है, तो हम यहाँ पे फ्रेंड्स data entry का काम करना चाहते हैं तो data entry आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ में फ्रेंड्स जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपने यहाँ पे फिल कर देनी है। उसके बाद अगर आपका स्काइपी पे अकाउंट है फ्रेंड्स तो आपको यहाँ पे स्काइपी सिलेक्ट कर लेना है। टाइम जोन में ये आपने न्यू दिल्ली मुंबई रहने देना है फ्रेंड्स। सिटी में जो भी आपकी सिटी है फ्रेंड्स वो सिटी नेम आपने यहाँ पे फिल कर देना है। तो सारी प्रोफाइल इंफॉर्मेशन को अच्छे से फिल करने के बाद ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी सेव की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों हमारा Truelancer.com पे अकाउंट क्रिएट हो चुका है। तो अब मैं आपको यह बताऊंगा कि कैसे आपने यहाँ पे data entry का काम करना है, कैसे आपको यहाँ पे data entry का काम मिलेगा और काम करके जो कमाई आप यहाँ पे करेंगे वो पैसा कैसे आपने अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है। तो सारी डिटेल को अच्छे से समझ लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आपको यहाँ पे जॉब भी आसानी से मिल जाए और जॉब के बाद जो पैसा आप यहाँ से कमाएंगे वो पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो जाए। तो दोस्तों data entry का काम करने के लिए आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी फाइंड जॉब्स की, और उसके बाद ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी ब्राउज जॉब्स की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बहुत सारी जॉब्स दिखाई देंगी। यहाँ से आपको IT related jobs भी दिखाई देंगी, ग्राफिक डिजाइनिंग की भी दिखाई देंगी, राइटिंग एंड कंटेंट की भी दिखाई देंगी और data entry की भी दिखाई देंगी, अकाउंटिंग के भी दिखाई देंगी, तो मल्टीपल जॉब्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगी फ्रेंड्स। लेकिन दोस्तों हम यहाँ पे data entry का काम करने आए हैं, तो ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी सर्च की, तो सर्च में आपने यहाँ पे लिख देना है data entry. तो जैसे आप data entry लिख के यहाँ पे सर्च करेंगे तो data entry से रिलेटेड जितनी भी जॉब्स होंगी वो सारी आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगी फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है need a data entry specialist five hundred rupees, यानी कि इस प्रोजेक्ट को करने का आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिल रहा है। और यहाँ पे need a data entry specialist, इस प्रोजेक्ट को करने का फाइव थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे मिल रहा है फ्रेंड्स। तो बहुत सारे प्रोजेक्ट है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे हर प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो data entry का काम करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको समझना जरूरी है कि कैसे हमने यहाँ पे अप्लाई करना है और कैसे आपको यहाँ पे जॉब मिलेगी। देखिए दोस्तों, जब भी आप ऑनलाइन काम करने लगे, मान लीजिए आप कोई data entry का काम कर रहे हैं या ऑनलाइन कोई भी काम कर रहे हैं, तो जो भी आप जॉब करना चाहते हैं सबसे पहले तो उसमें आपने डिटेल जो उसने लिखी हुई है सामने वाले ने, तो उसमें क्या लिखा है, क्या उसकी रिक्वायरमेंट है, तो वो उन डिटेल को आपने काफ़ी अच्छे से समझना है। और सारी डिटेल को अच्छे से समझ लेने के बाद आपने फिर उस जॉब के लिए अप्लाई करना है। मान लीजिए आप यहाँ पे कोई data entry का काम करना चाहते हैं, तो ये आपको ऑप्शन दिखाई देगी व्यू एंड अप्लाई की। तो किसी भी जॉब को अप्लाई करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे व्यू एंड अप्लाई वाली ऑप्शन पे ही क्लिक करना है। तो दोस्तों जिस भी जॉब के लिए आपने अप्लाई करना है उसकी सारी डिटेल को अच्छे से पढ़ लेने के बाद ये आपको ऑप्शन दिखाई देगी सेंड प्रपोजल की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। सेंड प्रपोजल पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा होगा न्यू प्रपोजल, यानी कि प्रपोजल डिटेल, आप इस काम को कितनी देर में कर सकते हैं, कितनी आपको अमाउंट चाहिए, क्या क्या आप इसमें कर सकते हैं, तो पूरी प्रपोजल की डिटेल आपने यहाँ पे फिल कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है your quote, यानी कि आप इस प्रोजेक्ट को कितने पैसों में करना चाहते हैं। देखिए फ्रेंड, जो कंपनी का बजट है वो वन थाउजेंड डॉलर का बजट है, अप्रोक्सीमेटली सेवेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज यहाँ पे आपको इस प्रोजेक्ट को करने का यहाँ पे मिल रहा है फ्रेंड्स। तो अगर आप इस साइट पे नए हैं या आप यहाँ पे अभी काम करना स्टार्ट किए हैं फ्रेंड्स, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी अमाउंट को कम डालना होगा, यानी कि जितना आप सस्ते में यहाँ पे काम करेंगे उतने आपको काम मिलने के चांसेस यहाँ पे ज़्यादा हैं। तो जैसे इस कंपनी का बजट वन थाउजेंड रुपीज़ का है फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पे 500 यूएसडी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स सारी डिटेल को अच्छे से फिल करने के बाद ये आपको ऑप्शन दिखाई देगी सेंड प्रपोजल की, तो आपने यहाँ पे अपने प्रपोजल को सेंड कर देना है। तो देखिए दोस्तों, अब हमारा यहाँ पे प्रपोजल सेंड हो चुका है। तो सामने वाली जैसे हमारे प्रपोजल को देखेगी फ्रेंड्स, अगर उसको हमारा प्रपोजल अच्छा लगता है तो यहाँ से हमें data entry का काम मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो दोस्तों data entry का काम करके जो आपको कमाई होगी उस पैसे को विड्रॉल करने के लिए, उस अमाउंट को देखने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी पेमेंट्स की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। पेमेंट्स पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड जो भी वॉलेट में बैलेंस होगा, अवेलेबल मनी होगी, वो आपको यहाँ पे दिखाई देगी। जो भी पे आउट होंगे वो पे आउट्स में दिखाई देंगे फ्रेंड्स। तो अपने बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करने के लिए फ्रेंड्स आपने इनवॉइस इस इंफॉर्मेशन को अच्छे से फिल कर देना है। लीगल नेम में जो भी आपका बैंक अकाउंट में नेम है फ्रेंड्स, वो नेम आपने यहाँ पे फिल कर देना है। पैन नंबर में आपने अपना पैन कार्ड नंबर फिल कर देना है। पैन नंबर फिल करने के बाद अब आपसे पूछेगा do you have GST number, तो आपने यहाँ पे नो कर देना है। स्टेट में जो भी आपकी स्टेट है, आप हरियाणा से हैं, पंजाब से हैं, वो स्टेट आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद जो भी आपका एड्रेस है फ्रेंड्स, वो एड्रेस आपने यहाँ पे फिल कर देना है। तो सारी डिटेल को फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी सेव की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे सारी डिटेल को फिल कर देंगे फ्रेंड्स, तो आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी पे आउट्स वाली, तो आपने यहाँ पे चले जाना है। देखिए दोस्तों, आप जिस भी बैंक में अपना पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो वो बैंक अकाउंट नंबर आपने यहाँ पे ऐड कर लेना है। तो ये आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी ऐड अकाउंट की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड जो भी आपका अकाउंट टाइप है, आपका सेविंग है, करंट है, तो वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अकाउंट नंबर में फ्रेंड्स आपने अपना अकाउंट नंबर फिल कर देना है। आईएफएससी कोड में फ्रेंड जो भी आपके बैंक का आईएफएससी कोड होगा वो आपने यहाँ पे फिल कर देना है। और कंफर्म अकाउंट नंबर में जो सेम अकाउंट नंबर आपने यहाँ पे फिल किया है वो अकाउंट नंबर आपने यहाँ पे फिल कर देना है। तो सारी इंफॉर्मेशन को अच्छे से फिल करके फ्रेंड्स आपको ऑप्शन दिखाई दे रही होगी सेव की, तो आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अब हमारा यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर लिंक हो चुका है। तो फ्रेंड जो भी आप Truelancer.com पे काम करके कमाई करेंगे तो वो आप बैलेंस आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपने यहाँ पे सिलेक्ट पे आउट मेथड करना है बैंक। उसके बाद आपकी जितनी भी अमाउंट यहाँ पे बनी होगी फ्रेंड्स, आप जितना भी पैसा आप यहाँ से विड्रॉल करना चाहते हैं, मान लीजिए आप यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड विड्रॉल करना चाहते हैं तो आपने यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड फिल करके क्रिएट पे आउट वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यह पैसा आपके बैंक अकाउंट में इजिली ट्रांसफर हो जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए दोस्तों, Truelancer.com पे data entry का काम करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, कोई भी इस काम को कर सकता है। तो आप भी यहाँ पे आज ही काम करना स्टार्ट करिए फ्रेंड्स, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ऑलरेडी साइट पे काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा पैसा यहाँ से कमा रहे हैं। जैसे फ्रेंड्स ये मिस्टर शिवा हैं, ये Truelancer.com पे अभी तक चार लाख सैंतीस हजार दो सौ नब्बे रुपए कमा चुके हैं फ्रेंड्स। और ऑलरेडी इतने सारे लोग हैं फ्रेंड्स जो Truelancer.com पे काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं, क्योंकि ये लोग अपने वर्क को काफी अच्छे से समझ के तब उस जॉब के लिए अप्लाई करते हैं फ्रेंड्स। तो अगर आप भी यहाँ पे ऐसा करेंगे फ्रेंड्स, आप भी समझ के यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो यकीनन आपको यहाँ पे बहुत सारा काम मिलेगा फ्रेंड्स और बहुत सारा पैसा आप यहाँ से कमा पाएंगे।
तो दोस्तों देखा आपने online data entry का काम करना कितना आसान है। तो आप भी आज ही Truelancer.com पे रजिस्ट्रेशन करिए और घर बैठकर बहुत सारा पैसा कमाइए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा फ्रेंड्स, ताकि जिन लोगों के पास जॉब नहीं है या जो लोग घर बैठकर पैसा कमाना चाहते हैं उन लोगों तक यह मेरा वीडियो पहुंच पाए। धन्यवाद दोस्तों।